दोस्तों नमस्कार, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Madhulika UP rbl। आज मैं हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ और मोबाइल को ऐसे ही हाथ में पकड़ी हुई है, देखिए ट्राई बोर्ड नहीं लगाए बल्कि रखा हुआ मगर लगाए नहीं। मैंने कहा चलो और बता दूं, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी इस समय तबीयत ख़राब चल रही है और मुझे अंदर से वीकनेस बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा, मेरा शरीर भी दुख रहा है और इस समय चल रहा है नवरात्र। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से बात करती हूँ, वही लव स्टोरी का भी द एंड नहीं हुआ क्योंकि आपने पूरी अभी स्टोरी नहीं सुनी और आप लोगों के कमेंट भी हैं कि दी आप पूरी स्टोरी सुनाइए। तो चलिए आगे का शुरू करते हैं। मैं इस स्टोरी को जहाँ से बंद की थी वहीं से सुनाती हूँ। तो दोनों लोगों में बात होती है, बात बराबर होती जाती है। ऐसे करते करते लगभग दो साल बीत गए। हाँ, दो साल बीत गए, दोनों लोगों में बराबर बातें होती। लड़की भी बहुत पसंद करने लगी लड़के को, क्योंकि जाहिर सी बात है जब किसी से बात करो कुछ करो तो लगाव हो जाता है, एक प्यार सा हो जाता है और अपना सा लगने लगता है। पता नहीं रहता कि ये सामने वाला धोखा कर रहा कि क्या कर रहा हमारे साथ, मगर फिर भी मन लगा रहता है। छोटी छोटी फ़ोन का इंतज़ार करना। हाँ, और लड़की जो फ़ोन रखी थी वो लड़के ने फ़ोन दिया था, मगर उस फ़ोन को लड़की छुपा के रखती थी, छुपा के जैसे स्कूली बैग है उसमें फ़ोन रखती थी। और शादी तो उन्होंने, और रही बात शादी की, तो शादी तो लड़की जब लड़के के साथ रहती थी तो लड़का बोलता था हमेशा शादी करने के लिए, मगर लड़की का कहना था कि मैं ऐसे शादी नहीं करूँगी जब तक घर वाले राजी नहीं होंगे, और ना ही मैं भाग के शादी करूँगी, ना ही ऐसे। मुझे शादी करना है तो पूरे मान सम्मान के साथ करना है, और ताकि मतलब मैं सबके साथ रह सकूँ आराम से। तो जाहिर सी बात है कोई भी लड़की होगी तो यही सोचेगी ना कि मैं शादी करूँ तो सबके साथ मैं रह सकूँ, उठ सकूँ, बैठ सकूँ। और ऐसी शादी करने से मतलब क्या मतलब है कि अगर शादी कर लो और लोग बाग चार गाली दें तो अच्छा नहीं लगता ना। माँ बाप से दूर नहीं होना चाहती थी लड़की, तो माँ बाप से लड़की दूर नहीं होना चाहती थी, शादी करने के लिए तैयार थी और लड़का भी। ऐसे होते करते बहुत, और जो बीच का ये दो, दो साल का जो सफ़र था, मतलब बात करते करते लगभग दो साल बीत गए। दो साल बाद शादी हुई, मगर दो साल का जो सफ़र था वो बहुत ही दुखदाई सफ़र था, कांटों का भरा सफ़र था। कभी तो लड़की की लड़के से बात नहीं होती, कभी फ़ोन घर वाले देख लेते तो मारा पीटी होती लड़की को। मगर कहते ना प्यार अंधा बहरा गूंगा सब होता, जब प्यार होता तो इंसान एकदम दीवानों की तरह चाहता। फिर होते करते होते करते एक दिन ऐसा होता कि लड़का जो है कमाने पूना चला जाता है, क्योंकि लड़का इंजीनियर होता है, उसका मतलब पॉलिटेक्निक जो कर रहा था वो कंप्लीट हो जाता, वो चला जाता है पूना वहाँ जॉब करने के लिए और उसकी जॉब लग जाती है, अच्छी खासी सैलरी भी मिलने लगी, अच्छा खासा मतलब उसको पैसा मिलने लगा। अब लड़की लड़का चाहते हैं कि हम शादी करें, उसके बावजूद भी बातें तो होती रहती हैं चौबीस घंटे कभी इधर चौबीस घंटे क्या छुपा छुपा के बात करनी करते हैं दोनों लोग, क्योंकि छुपा के बात इस वजह से करते हैं कि सामने वाला देख ना ले, घर वाले देख ना ले, घर वाले देखेंगे तो ना जाने क्या होगा। और दुनिया के सबसे अच्छे दिन माने जाते हैं वो दिन। और फिर हाल लड़कियों के अंदर वो समझ नहीं होती, काश लड़कियों के अंदर वो समझ होती तो वो दिन ना आता। समझ के ऊपर डिपेंड होता, अगर हम, क्योंकि वो पल ऐसे होते हैं कि उसके, उसमें समझ कहाँ होती, उसमें तो यही रहता ना, सिर्फ दीवानगी छाई रहती, नहीं मुझे शादी करना है, मुझे मुझे आगे प्यार करना है इस लड़के से, इस लड़के से ऐसा है, ये लड़का बहुत अच्छा है, ये बहुत कमाता, कमाने की बात जाने दो, उस समय यही रहता कि नहीं कुछ भी हो। अच्छा, फिर धीरे धीरे क्या होता है, लड़की की माँ को पता चलता है, रिश्तेदारी में थोड़ा थोड़ा सबको पता होने लगा कि लड़की किसी को पसंद करती, बात करती है। अब जब घर वालों को पता चलता, उधर लड़के के माँ को भी पता चल जाता है। एक दिन फ़ोन पे लड़के को बात करते हुए देख लेती, माँ बहुत पिटाई करती, लड़के को भी मारती, घर से निकाल देती, खाना नहीं देती, क्योंकि हर एक माँ सोचती मेरा बच्चा मतलब भाई उसकी भी माँ की भी कोई गलती नहीं होती। फिर उसके बाद क्या होता कि बातें होती हैं दोनों लोगों में और प्यार होता है अच्छे से दोनों लोगों में, और दोनों लोग एक दूसरे को चाहते हैं दोनों। अब बातें तो बहुत आगे तक पहुंच गई। अब यहाँ पे कसम खाई जाने लगी जीने मरने की। जब जीने मरने की कसम खाई जाने लगी तो समझो बात बहुत आगे पहुंच गई। तो वाकई में बात बहुत आगे पहुंच गई थी, जीने मरने की कसम खाने लगे कि नहीं हम शादी करेंगे तो सिर्फ तुमसे करेंगे, और लड़की ने भी कहा मैं शादी करूंगी तो सिर्फ तुमसे करूंगी। एक समय ऐसा आता है कि लड़की, लड़के से जो लड़की की लगभग एक पंद्रह दिन बात नहीं होती। जब पंद्रह दिन बात नहीं होती तो लड़की परेशान हो जाती, उसको लगता है कहीं मुझे लड़का धोखा तो नहीं दे रहा। उसी बीच वो पॉइजन खा लेती। जब पॉइजन खा लेती, घर वालों को पता चलता है, उल्टी उल्टी आने शुरू हो जाते। जब पॉइजन खा लेती तो घर वाले, क्योंकि अभी घर वाले में सिर्फ माँ ही जानती थी, तो घर वालों को पता चलता है, लानत फादर उसको हॉस्पिटल लेके जाते हैं, हॉस्पिटल में एडमिट रहती है, इलाज होता, उसी टाइम पुलिस वाले आते हैं। तो लड़की ने बोला कि गलती से मैंने खा लिया, मुझे पता नहीं था ये है क्या चीज़ और वो मेरे खाने में गलती से हुआ, क्योंकि जाहिर सी बात है पुलिस वाले आएंगे, बयान वगैरह होते हैं। फिर उसके बाद लड़की की तरफ से सारे लोग राजी हो गए कि ठीक है, कौन सा लड़का है तुम बताओ, मैं शादी करूँगा। अब शादी करने के लिए पहले सोचे कि चलो कोर्ट मैरिज कर लिया जाए, फिर घर वालों ने कहा नहीं, और लड़की के घर वाले सभी रिश्तेदार तैयार थे शादी करने के लिए, बट जो लड़का है, लड़के के घर वाले उस सम, उसी समय नोटबंदी का समय आया था। अगर आप में से कुछ लोग जानते हो, नोटबंदी हुई थी, जो एक हज़ार पाँच सौ की नोटें थी वो बंद हो गई थी। तो उसी समय थोड़ा पैसों की भी दिक्कत थी और मतलब लड़की की तरफ से, क्योंकि पैसा इतना निकल नहीं पा रहा था लड़की की तरफ से, और लड़के की तो माँ अभी राजी नहीं थी। लड़के की माँ कह रही थी कि मैं अपने लड़के को ऐसे ही रखूँगी मगर मैं तेरे साथ शादी नहीं करूँ। अब लड़की बहुत परेशान, इतना परेशान, इतना परेशान कि शादी तो इसी इंसान से करना है, क्योंकि ये इंसान जीवन साथी हो गया। लड़का भी सोच लिया नहीं शादी तो इसी करना, मगर देखो लड़के भी कितना वो होते हैं ना, शादी कर लेते हैं और शादी करने के बाद कुछ ही दिन बाद उसको छोड़ देते। क्यों ऐसा क्यों करते हैं? अभी तो कहानी का एंड ही नहीं हुआ, अभी तो कहानी स्टार्ट ही हुई थी, तो अभी शादी नहीं हुई। अब फिर उसके बाद जब लड़की के घर, लड़की के घर वाले लड़के के यहाँ जाते हैं, उनसे कहते हैं मैं शादी करूँगी अपने लड़की का, बल्कि लड़की ऊंचे कास्ट की है, लड़का नीचे कास्ट का है, कि मैं शादी करूँगा और तुम मेरी शादी, मतलब मेरी बेटी से अपने लड़के की शादी कर दो। तो जो लड़की की माँ रहती, वो सॉरी, जो लड़के की माँ रहती वो बहुत ही खड़ंग रहती, बहुत ही दुष्ट। आज अलग है तो सिर्फ और सिर्फ उसकी माँ की वजह से। फिर उसके बाद क्या होता है, जो लड़की की, लड़के की माँ है वो लड़की के बाप को धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं घर से, बोलते हैं कि तुम्हारी लड़की के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है, जाओ, मेरा लड़का तुम्हारी लड़की से कभी भी शादी नहीं करेगा। उसके बावजूद वो लड़की बहुत परेशान रहती, दोनों लोग बहुत रोते हैं बहुत ज़्यादा कि अब शायद कहानी का द एंड हो जाएगा, मगर फिर भी द एंड नहीं होता उस कहानी का। अच्छा, कहानी में एक ट्विस्ट और है जो कि मैं आप लोगों को बताई नहीं। जब स्टार्टिंग होती बात की वो हो, वो मैं कल की वीडियो में ज़रूर बताऊंगी आप लोगों को कि कैसे मतलब एक दूसरे को पसंद तो किए थे रेंट में आके कमरा लेके, मगर उसके पहले की कहानी क्या थी ये मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। और ये एक रियल स्टोरी है। ये स्टोरी किसकी है वक्त आने पे मैं बताऊंगी कि ये किसके बारे में मैं बोल रही हूँ, मेरी कहानी है या फिर किसी और की कहानी है, किसकी कहानी है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों आप लोगों से एक यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और फुल सपोर्ट कीजिएगा। आपके अब जितने भी क्वेश्चन थे सारे क्वेश्चनों का आंसर एक एक करके मैं दूंगी और I hope आप लोग सपोर्ट करेंगे, वीडियो को फुल वॉच करेंगे। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करेंगे, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और I hope आप लोग मेरी बातों से सहमत होंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और मैं इसको part two, part three, part four मतलब ऐसे करके डालती जाऊंगी, आप लोग देखते जाइएगा और अपने अपने सुझाव और, और कल और परसों के कमेंट बहुत ज़्यादा थे कि दी आप जो है बहुत स्लो बोलती, तो मैं आज कोशिश की हूँ कि थोड़ा सा फास्ट बोलूँ, आप तक आवाज़ <laughs> पहुँचे, क्योंकि स-, उसमें था कि स्लो बोलती इसीलिए कोई वीडियो नहीं देखता, तो मैं यही <laughs> कोशिश करूँगी कि मैं थोड़ा तेज़ बोलूँ ना। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्यों इंसान धोखा क्यों देता बाद में, जब।